क्या कोई माँ अपने आशिक के साथ रहने के लिए अपने ही मासूम बच्चों की जान ले सकती है? सुनने में थोड़ा आपको अजीब जरूर लग रहा होगा, लेकिन ऐसा हुआ है Maharashtra के रायगढ़ में। यहाँ पाँच और तीन साल के मासूम बच्चों की रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो गई थी। मासूम भाई बहनों की मौत की जब पुलिस ने जांच शुरू की तो चौंकाने वाली जानकारी सामने आई। पता चला कि बच्चों की हत्या किसी और ने नहीं बल्कि उनकी मां ने ही की थी। दरअसल मां पर आशिकी का भूत सवार था और वो हर हाल में बस अपने प्रेमी के साथ भाग जाना चाहती थी, लेकिन उसके बच्चे इसमें बाधा बन रहे थे। लिहाजा 25 साल की महिला ने दोनों बच्चों की हत्या कर डाली। पुलिस ने इस मामले में आरोपी महिला को अब गिरफ्तार कर लिया है और पुलिस ने बताया कि महिला शादी से पहले भी प्रेमी के साथ रिलेशन में थी। इस मामले में जानकारी देते हुए पुलिस ने बताया कि 31 मार्च को 5 और 3 साल की उम्र के दो भाई बहनों को उनके पिता सदानंद पेले ने घर पर बेहोश पाया था। पिता दोनों बच्चों को Maharashtra के रायगढ़ जिले के अलीबाग सिविल अस्पताल लेकर पहुंचा। जांच करने पर डॉक्टर्स ने बच्चों को वहां लाए जाने से पहले ही मृत होना घोषित कर दिया। इसके बाद अस्पताल से मिली सूचना पर मांडवा पुलिस अस्पताल पहुंची और डॉक्टर से बात करने के बाद इस मामले में गड़बड़ी का संदेह हुआ। पुलिस ने जब मृतक बच्चों के पिता का बयान दर्ज किया तो उन्होंने कहा कि 31 मार्च को शाम साढ़े चार बजे वह गांव के पास एक साप्ताहिक बाजार में गए थे और अपनी पाँच साल की बेटी और तीन साल के बेटे के लिए मिठाई और सैंडल लेकर लौटे थे। घर पर मां शीतल आंगन में बैठकर काम कर रही थी। जब पिता ने बच्चों के बारे में उससे पूछा तो शीतल ने बताया कि बच्चे शाम छह बजे से घर के अंदर सो रहे हैं। पुलिस ने कहा कि पति के घर से जाने के बाद कोई भी घर के अंदर नहीं आया और न ही बच्चे बाहर गए। फिर दोनों बच्चों की मौत कैसे हुई, ऐसे संदेह पैदा हुआ तो हमने शवों को पोस्टमार्टम के लिए जेजे अस्पताल भेज दिया। कई दिनों तक सदानंद और शीतल दोनों से पूछताछ की गई, लेकिन किसी गड़बड़ी का कोई संकेत नहीं मिला। पुलिस ने इस मामले की गंभीरता से जांच शुरू की और मां शीतल के कॉल विवरण रिकॉर्ड की जांच करते हुए समय पुलिस को यवतमाल के रहने वाले साईनाथ जाधव की जानकारी मिली, जिसे मैसेज और कॉल किए गए थे। महिला पुलिस अधिकारियों ने जब शीतल से सख्ती से पूछताछ की तो वह आखिरकार टूट गई और उसने बच्चों की हत्या करने की बात कबूल कर ली। मां शीतल ने बताया कि उसने बच्चों के मुंह और नाक को तौलिया से दबा दिया था, जिससे उनका दम घुट गया और उनकी मौत हो गई। शीतल ने बताया कि वह सदानंद से शादी से पहले ही साईनाथ के साथ रिलेशन में थी और शादी के बाद भी वह उसी के संपर्क में थी। उसने कबूल किया कि उसे लगा था कि साईनाथ के साथ भागने और जिंदगी बताने की इच्छा में बच्चे उसका बाधा बन रहे हैं, लिहाजा मां शीतल ने बच्चों से छुटकारा पाने का फैसला किया। उधर मुंबई के जेजे अस्पताल से मिली पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी बच्चों की गला घोंटकर हत्या करने की पुष्टि हो गई। पुलिस ने मां शीतल को गिरफ्तार कर अलीबाग अदालत में पेश किया, जहां से उन्हें तीन दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है और पुलिस अब इस पूरे मामले की आगे की जांच पड़ताल में जुटी हुई है।